तो फाइनली साथियों, अभी अभी जो है बिहार शिक्षा विभाग के तरफ से बिहार विद्यालय अध्यापक कक्षा एक से पाँच के सभी सफल अभ्यर्थियों के काउंसलिंग से संबंधित आवश्यक सूचना जारी किया गया है, जिसमें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की तिथि को लेकर बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। अब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की प्रक्रिया 20 अक्टूबर से लेकर 25 अक्टूबर 2023 तक चलेगी। तो नया शेड्यूल जारी किया गया है और आपका किस डेट को काउंसलिंग होना है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना है, इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो आप इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए और नए साथी तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, बिहार शिक्षा विभाग प्रेस विज्ञप्ति जो जारी किया गया है, यहाँ पर देखेंगे कक्षा एक से पाँच का परिणाम घोषित किया जा चुका है। सफल अभ्यर्थियों को सूचित करना है कि इनका जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन संबंधित जिला में दिनांक 20 अक्टूबर से सुबह साढ़े नौ बजे से प्रारंभ हो जाएगी और यह कई चरणों में चलेगी। तो पहले जो शुरू होना था 22 को, 23 को, 24 को होना था, अब उस तिथि को बदल दिया गया है। 20 अक्टूबर से ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन शुरू कर दिया गया है। अब जो है आपको कैसे चेक करना है कि आपका किस डेट को है, तो यहाँ पर दिया गया है, अनुरोध है आप सभी से कि शिक्षा विभाग की विभागीय वेबसाइट जो दिया गया है इस पर अपना क्रमांक रोल नंबर देख ले और उनकी काउंसलिंग किस चरण में है, तिथि को ही काउंसलिंग हेतु उपस्थित होना है ताकि काउंसलिंग केंद्र पर अनावश्यक भीड़ न लगे। तो यहाँ पर नीचे आइएगा तो यहाँ पर एक और लेटर है, आप सभी देखेंगे वन टू फाइव के सफल अभ्यर्थियों के काउंसलिंग के संबंध में आवश्यक सूचना। अब यहाँ पर देखेंगे 20 अक्टूबर को किनका है, जिनका जो है काउंसलिंग, देखिए 20 अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए आने वाले कक्षा एक से पाँच के सफल अभ्यर्थी जिसका BPSC के मेधा सूची के पृष्ठ एक से लेकर सत्रह पेज तक जो है अंकित है आपका रोल नंबर, तो आप 20 को पहुंचिए। इसको साथियों अच्छे से समझिएगा, जो आप रिजल्ट चेक किए थे वन टू फाइव का, जो लगभग 100 से ज़्यादा पेज का है, तो वहाँ पर आप सभी देखे होंगे कि आप जब रोल नंबर सर्च करते होंगे तो दिखाता होगा कि आपका दूसरा पेज पर रिजल्ट आया है या पचासवां पेज पर है या सत्तरवां पेज पर है। तो आपको अपना रोल नंबर चेक करना है, हम आपको चेक करके भी बताएंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए। तो जिसका भी रोल नंबर का पृष्ठ नंबर एक से लेकर सत्रह पर अंकित है तो आपका काउंसलिंग बीस को है। इक्कीस को किसका काउंसलिंग है, तो यहाँ पर देखेंगे BPSC के मेधा सूची पृष्ठ संख्या अठारह से लेकर चौंतीस पेज तक अंकित है, तो आपका काउंसलिंग इक्कीस को है। इसी तरीके से बाईस का जो है यहाँ पर देखिए पैंतीस से लेकर इक्यावन पृष्ठ तक अगर आपका रोल नंबर अंकित है तो आपका बाईस को काउंसलिंग है। तेईस को आप देखेंगे कि बावन से लेकर अड़सठ पेज तक अगर आपका किसी भी पेज में, इस बीच में या इस पृष्ठ पर, किसी भी पृष्ठ पर आपका रोल नंबर है तो आपका तेईस को है। इसी तरीके से उनहत्तर से लेकर पचासी पेज तक अगर आपका रोल नंबर अंकित है तो चौबीस को। इसके बाद देखिए छियासी से लेकर एक सौ दो पेज तक अगर आपका रोल नंबर अंकित है तो आपका पच्चीस को काउंसलिंग है। तो यहाँ पर हम एक स्टूडेंट का सर्च करके दिखवाते हैं। साथियों, यहाँ पर जो है हम रिजल्ट पीडीएफ डाउनलोड करके ओपन कर लेते हैं। आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर सभी अपडेट सबसे पहले दी जाती है। तो यहाँ पर हम जो है रिजल्ट पीडीएफ को ओपन कर लिए हैं और हम अपना रोल नंबर सर्च करेंगे, यानी कि आप अपना रोल नंबर सर्च करेंगे। यहाँ पर देखिए सर्च का बटन दिया गया है, यहाँ पर हम एक रोल नंबर सर्च करते हैं सतहत्तर अठारह पंचानवे, जैसे कि हम सर्च करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे इस कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, दिखा रहा है। अब ये देखिए किस पेज पर है, तो यहाँ पर ऊपर में देखिए संतानवे पेज पर है। कौन सा पेज पर इसका रिजल्ट है, तो चेक करने के बाद आपको पता चलता है कि संतानवे नंबर का जो पेज है इस पर जो है इसका रिजल्ट दिखा रहा है। इसका मतलब संतानवे पेज नंबर का काउंसलिंग किस डेट को होने वाला है, तो वो चीज़ें अब यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए हम नोटिस को देख लेते हैं। नोटिस को अगर आप देखेंगे तो संतानवे पेज का यहाँ पर बताया जा रहा है कि BPSC के मेधा सूची के पृष्ठ छियासी से लेकर 102, तो इसका संतानवे है, इसका मतलब जो है इसका 24 को सॉरी 25 अक्टूबर को काउंसलिंग है। और यहाँ पर बताया गया है कि सभी अभ्यर्थी अपने ही तिथि में काउंसलिंग के लिए उपस्थित होना है, ठीक है, यानी कि तय तिथि को ही काउंसलिंग हेतु उपस्थित हों ताकि काउंसलिंग केंद्र पर अनावश्यक भीड़ न लगे। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा इस पर हम अलग से वीडियो बना दिए हैं, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ इससे पूर्व भी एक वीडियो बनाए हैं, उसमें भी विस्तार से जानकारी दी गई है, तो आप सभी उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि न्यूनतम जानकारी सबसे पहले आप सभी तक हम पहुँचा सके। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।